हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल commerce guruji पर। और आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि क्लास इलेवेंथ का जो economics का पेपर आपका होने वाला है, चाहे वो फाइनल कह सकते हो, चाहे आपके अभी जो ईयरली वाले होते हैं उनको कह सकते हैं, तो मोस्ट एक्सपेक्टेड और मोस्ट Important questions मैं आपको बताने वाला हूं। और एक अच्छी बात, उन क्वेश्चंस को बताने के साथ साथ मैं आपको उनको समझाऊंगा भी, सिर्फ बताना नहीं, सिर्फ समझाऊंगा भी मैं आपको। तो पहले हम बात कर लेते हैं हमारे Microeconomics की। Microeconomics, Microeconomics में बेसिकली जो एक बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं, पहले हम डिफरेंस की बात कर लेते हैं। डिफरेंस में देखिए आप, स्टार्ट करें हम फ्रॉम the first chapter, तो वहां आपसे Microeconomics और मैक्रो economics के बीच में डिफरेंस आ सकता है। तो Microeconomics क्या होता है सर? Microeconomics economics की वो ब्रांच है जो इंडिविजुअल यूनिट पर, इंडिविजुअल पर, लेवल पर economics के मुद्दों को सॉल्व करता है, जो एक इंडिविजुअल यूनिट से बिलोंग करते हो, जैसे कंज्यूमर्स, जैसे प्रोड्यूसर, जैसे कि डिमांड। और मैक्रो economics उन मुद्दों को सॉल्व करता है जो एज अ होल, अगर आपसे इनके इंपॉर्टेंट पूछे जाए, वाइटल कंपोनेंट पूछे जाए Microeconomics के, तो आपकी Microeconomics में जितने भी चैप्टर्स हैं आप उनको लिख सकते हैं। Theory of consumer behaviour, theory of producer behaviour. ऐसे ही मैक्रो economics में नेशनल इनकम है आपका, गवर्नमेंट बजट है, बैलेंस ऑफ पेमेंट है। उसके बाद आपसे जो डिफरेंस आता है, एक पूछा जा सकता है कि पॉजिटिव और नॉर्मेटिव स्टेटमेंट। तो पॉजिटिव स्टेटमेंट वो स्टेटमेंट होते हैं जो कि ट्रुथ पर बेस्ड होते हैं, फैक्ट पर बेस्ड होते हैं, किसी भी एक्सपेक्टेशन पर नहीं करा जाता है ना, जिसमें what was, what is, what would be होता है इन स्टेटमेंट में, कि ऐसा होगा, ऐसा हुआ, पेट्रोल के दाम बढ़ गए इतने से, पेट्रोल के दाम घट गए इतने से, I know घट नहीं सकते, लेकिन ये पॉजिटिव स्टेटमेंट है। नॉर्मेटिव economics क्या होता है, जो आपको अपने ओपिनियन दिए जाते हैं economics मुद्दों पर। इन स्टेटमेंट में व्हाट और टू बी लगा होता है। ये स्टेटमेंट ट्रू और फॉल्स नहीं जज करते, एक तरीके से कह सकते हो ना सजेशन दिए जाते हैं, है ना। और डिफरेंस की बात करी जाए आपसे, तो पहले डिफरेंस छोड़कर बता दूं कि आपके पहले चैप्टर में स्कैरसिटी नाम का एक प्राणी है। स्कैरसिटी क्या होती है बेटा? स्कैरसिटी हमारी कंडीशन है जहां पे हमारे रिसोर्सेज कम है, यानी कि डिमांड कम है और सप्लाई ज्यादा है। सॉरी बेटा, डिमांड ज्यादा है और सप्लाई कम है, भले ही उस चीज की प्राइस जीरो हो। अब ये स्कार्सिटी क्यों हो रही है सर? क्योंकि जो ह्यूमन वांट्स हैं वो अनलिमिटेड है, लेकिन रिसोर्सेज हमारे पास लिमिटेड है और रिसोर्सेज के अल्टरनेटिव यूजेस है, ठीक है ना। तो ये डिफरेंस आपके कुछ इंपॉर्टेंट है फर्स्ट चैप्टर से जो मैंने आपको बताया, और भी है जैसे कि आपका central problems of an economy. Central problems of an economy हमारी तीन प्रॉब्लम्स होती हैं, एक आपकी what to produce, एक होती है आपकी how to produce और एक होती है whom to produce. What to produce का मतलब होता है कि भाई मैंने आपको बताया कि जो रिसोर्सेज है वो लिमिटेड होते हैं, स्कार्स होते हैं, तो हम क्या प्रोड्यूस करें, कंज्यूमर गुड्स या कैपिटल गुड्स। हम कोई ऐसा गुड्स प्रोड्यूस ना कर दें जो यूजफुल ही ना हो और वो रिसोर्सेज भी बर्बाद हो जाए, है ना। How to produce, कैसे प्रोड्यूस करें, हमारे पास मशीन्स हैं, कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक का इस्तेमाल करें या लेबर इंटेंसिव टेक्निक का इस्तेमाल करें, है ना। या होम टू प्रोड्यूस, किसके लिए प्रोड्यूस करें, रिचर सेक्शन के लिए या पुअर सेक्शन के लिए। अब यहाँ पे आपसे पूछा जा सकता है कि how scarcity and choice go together, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मजेदार क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए हॉट्स में, हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स में, कुछ और मत समझ लेना। तो उसमें क्या होगा आपसे, उसमें ये पूछा जा सकता है कि भाई आपकी स्कैरसिटी और चॉइस एक साथ कैसे जा सकती है। स्कैरसिटी एंड चॉइस एक साथ ऐसे जा सकती है कि आपको मालूम है सर रिसोर्सेज हमारे पास लिमिटेड है और रिसोर्सेज आपके पास लिमिटेड है, तो आपको ऐसा रिसोर्सेज लेना पड़ेगा जो रिसोर्सेज आपका बर्बाद ना हो, ठीक है ना। तो ये हमारे सेंट्रल प्रॉब्लम्स हैं। इन सेंट्रल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए हमारी इकोनॉमी बनी है। इकोनॉमी एक आपकी मार्केट इकोनॉमी होती है, एक आपकी प्लान्ड इकोनॉमी होती है, एक आपकी मिक्स्ड इकोनॉमी होती है। जिन इकोनॉमी में आपका जो what to produce, how to produce, whom to produce में गवर्नमेंट इंटरफेयर नहीं करती, आप फ्री हो, जैसे चाहो वैसे प्रोड्यूस कर सकते हो, जिससे चाहो उससे प्रोड्यूस कर सकते हो, उसको हम कहते हैं मार्केट इकोनॉमी, जिसे हम ओपन इकोनॉमी भी कहते हैं। इस इकोनॉमी में भाई जाहिर सी बात है, जब फ्री है, फ्रीडम मिला हुआ है, तो ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट पर ध्यान दिया जाएगा। प्लान्ड इकोनॉमी वो इकोनॉमी होती है जिसमें गवर्नमेंट करती है, है ना, गवर्नमेंट सपोर्ट करती है, ठीक, कि क्या होगा, कैसे होगा, किस तरीके से होगा, है ना। उसके बाद सॉल्यूशन मैंने आपको बता ही दिए। एक कंसेप्ट है इसमें PPC, production possibility curve, shifting of PPC, properties of PPC, वो आपके कोर्स का हिस्सा नहीं है इस साल। अच्छी बात है, काफी अच्छा क्वेश्चंस आते थे इसलिए, तो इस साल आपके कोर्स का हिस्सा नहीं है, तो इसलिए आपके लिए वो इंपॉर्टेंट नहीं है एक तरीके से। फिर आपका डिफरेंस पूछा जा सकता है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट और मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट।
अपॉर्चुनिटी कॉस्ट और मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का मतलब क्या होता है भाई? मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का मतलब क्या होता है? अब पहले उसके लिए हम जान लेते हैं कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का मतलब क्या होता है। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का मतलब होता है, फॉर एग्जाम्पल आप ये एक चीज को कंज्यूम कर रहे थे, यहाँ पर जॉब कर रहे थे, अब आपको एक दूसरा जॉब का ऑफर आया, यहाँ सैलरी मिल रही है बीस हजार और यहाँ मिल रही है तीस हजार, ठीक। एक अपॉर्चुनिटी को बढ़ाने के लिए दूसरी अपॉर्चुनिटी छोड़ दी, जो पहले आपके लिए बेस्ट था उसको आपने छोड़ दिया, जो अब आपको बेस्ट लग रहा है उसको हम कहते हैं opportunity cost, next best alternative uses. और इसमें जो डिफरेंस आ रहा है उसको हम कहते हैं MOC, marginal opportunity cost. Marginal opportunity cost का न्यूमेरिकल पूछा जा सकता है, जिसका फॉर्मूला एक बेसिक सा होता है, MOC is equal to delta loss upon delta Y. आपको दो ग्रुप दे सकते हैं, उसमें एक ग्रुप घटता हुआ जा रहा होगा और एक ग्रुप बढ़ता हुआ जा रहा होगा, तो दोनों में डेल्टा का मतलब है चेंजेस, है ना। तो ये तो आपका था जो आपका जो चैप्टर्स हैं शुरुआत के, उनमें बेसिक कंसेप्ट। उसके बाद जो एक प्यारा सा कंसेप्ट आपसे पूछा जा सकता है, कंज्यूमर कौन होते हैं, ये तो आपको मालूम है, जो गुड्स को कंज्यूम करते हैं, जो इकोनॉमिक एजेंट होते हैं, गुड्स एंड सर्विस को डायरेक्ट अपने सेटिस्फेक्शन के लिए यूज करते हैं। वहीं से वर्ड आता है यूटिलिटी। यूटिलिटी में डिफरेंस पूछा जा सकता है कार्डिनल यूटिलिटी और ऑर्डिनल यूटिलिटी। पहली बात तो यूटिलिटी क्या होती है सर? वांट सेटिस्फाइंग पावर, तो कोई भी चीज जो आपकी इच्छा की पूर्ति कर रही है वो आपके लिए यूटिलिटी है। कार्डिनल यूटिलिटी वो यूटिलिटी होती है जिसे आप नंबर में मेजर कर सकते हैं और ऑर्डिनल को नंबर में मेजर नहीं कर सकते। फिर इसमें रिलेशंस होते हैं, रिलेशन ऑफ टी यू और M U, relation of A U and M U. T U और एम यू में रिलेशन क्या होता है सर? रिलेशन टी यू अगर बढ़ेगा, T U increase at increasing rate when M U is increasing, T U increases at decreasing rate when M U is decreasing. T U अपने मैक्सिमम पॉइंट पर होगा जब एम you zero होगा और टी यू घटना शुरू कर देगा जब एम you negative चला जाएगा। इसमें एक इंपॉर्टेंट लॉ भी है आपके लिए, law of diminishing marginal utility. जैसे जैसे आप किसी चीज का कंजप्शन स्टार्ट करेंगे वैसे वैसे उससे मिलने वाला जो आपको सेटिस्फेक्शन है वो कम होता जाता है। लेकिन इसके कुछ एजम्पशंस भी हैं, उसको आपको स्टैंडर्ड यूनिट में लेना चाहिए। जैसे चाय है, चाय आप कप में पिए ना कि चम्मच से, और कंटिन्यूअसली यूज करें, ठीक है ना। फिर आपका वो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम आपको मालूम है जितना ज्यादा पैसा खर्च करो उसके बराबर का सेटिस्फेक्शन। उसमें दो इक्वेशन बन सकती हैं, एक जब आप वन कमोडिटी केस को यूज कर रहे हैं तो उससे ही पूछा जाता है कि भाई बताइए consumer equilibrium in one commodity case और two commodity case. One commodity case में आपका M U X upon P X is equal to M U M बनता है, और टू कमोडिटी में आपका M U X upon P X is equal to M U Y upon P Y is equal to M U M, इस तरीके से बनता है। यहाँ पर ये जो वैल्यू है ये हमने कितना पैसा खर्च किया और ये वैल्यू है जो हमें मिला, जो एक्सपेक्टेशन थी, यानी कि इसको आप कह सकते हैं एक्सपेक्टेशन और इसको कह सकते हैं मेन खर्चा। फिर आता है आपका डिमांड वाला चैप्टर, थ्योरी ऑफ डिमांड। वहां पर आपसे पूछा जा सकता है भाई कि डिमांड क्या होती है। डिमांड हमारी तीन चीजों से बनती है, refer to desire of a community, having a sufficient purchasing power and willingness to spend. Indifference curve पूछा जा सकता है आपसे। इंडिफरेंस कर्व क्या होता है, जो सेम लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन देता है, इसकी प्रॉपर्टी पूछी जा सकती है। इंडिफरेंस कर्व पैरेलल होता है, इंटरसेक्ट नहीं करता। और ये आपका मैं दिखा दूं, ये आपका इंडिफरेंस कर्व होता है। जो जितना ऊपर होगा वो ज्यादा सेटिस्फेक्शन, जो सबसे कम होगा वो सबसे कम सेटिस्फेक्शन। बजट सेल्स में पूछा जा सकता है। उसके बाद डिमांड वाले चैप्टर में डिटर्मिनेंट्स हैं। डिटर्मिनेंट्स जो मतलब कि आपका price of own goods, related goods, expectation, income of the consumer, ये Important questions हैं। उसके बाद movement along a demand curve, जिसमें शिफ्ट आता है, extension of demand and contraction of demand, increase in demand and extension of demand, decrease in demand and contraction of demand, individual demand schedule, market demand schedule, law of demand के एक्सेप्शन और एजम्पशन बहुत ही Important है। डिमांड कर्व का स्लोप कैसा होता है, नॉर्मल गुड्स और इंफीरियर गुड्स, जो जो बताता जा रहा हूं बेटा अच्छे से एक बार रिवाइज कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, ताकि आपको दिक्कत ना हो उस चीज में, है ना। फिर आप कहेंगे अरे सर ये तो आपने बताया था, आ गया, आप क्या करें। उसके बाद आपकी प्राइस इलास्टिसिटी वाला जो चैप्टर है उसमें तो ज्यादा बस आपको एक दो न्यूमेरिकल करने हैं। प्राइस इलास्टिसिटी क्या होती है, इलास्टिक डिमांड क्या होती है, इनइलास्टिक डिमांड क्या होती है, उसके साइन क्या होते हैं, उन सब की चीज के बारे में आपको अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। Fixed cost and variable cost क्या होता है, returns to a factor, increasing returns to a factor, decreasing returns to a factor क्या होता है। सेम ऐसे ही आपको टीसी के बारे में मालूम होना चाहिए, टीआर के बारे में मालूम होना चाहिए, टीपी के बारे में मालूम होना चाहिए, टीयू के बारे में मालूम होना चाहिए, क्योंकि ये सेम ही काम करते हैं। इनके रिलेशन बहुत Important है बेटा, है ना, इनके रिलेशन, इनके न्यूमेरिकल। उसके बाद जो आपका कॉस्ट वाला है उसमें भी explicit cost, implicit cost, selling cost, production cost, fixed cost, variable cost, ये काफी अपने आप में इंपॉर्टेंस रखते हैं आपके चैप्टर को लेके। और जो एबीसी का कर्व कैसा होता है, एमयू का कर्व कैसा होता है, एएफसी का कर्व रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होता है, एमसी का कर्व यू शेप में होता है, इस तरह के कुछ Important questions आपसे पूछे जा सकते हैं बेटा। फिर जो आपका मार्केट वाला चैप्टर है, सप्लाई में तो जो आपके लिए जो थ्योरी ऑफ सप्लाई वाला चैप्टर है, जो थ्योरी ऑफ डिमांड में मैंने आपके लिए Important बताए हैं वही आपका सप्लाई में करना है, ठीक है ना। मार्केट में आपको बस जितने ही मार्केट में डिफरेंस देख लेना, परफेक्ट कंपटीशन मार्केट जो भी है आपके। स्टैटिक्स में आपको सिर्फ बेसिक करना है थ्योरी में। स्टैटिक्स की अगर मैं बात करूं।
स्टैटिक्स की अगर आपसे बात करी जाए तो कलेक्शन ऑफ डाटा क्या होता है, स्टैटिक्स क्या होती है, प्राइमरी सोर्स ऑफ डाटा क्या होता है, सेकेंडरी सोर्स ऑफ डाटा क्या होता है, डाटा कहाँ से आता है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डाटा क्या होता है, रैंडम सैंपलिंग क्या होती है, सेंसस मेथड क्या होता है, पॉपुलेशन मेथड क्या होता है, ये सारी चीजें। न्यूमेरिकल है जो मीन मीडियन मोड है उन पर बस आपको बेसिक बेसिक वर्क करना है, ज्यादा नहीं करना है, कोई बहुत सा पोर्शन कट गया है। तो लास्ट के जो चैप्टर्स हैं उनमें बस सभी फॉर्मूले से एक न्यूमेरिकल कर लेना, ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो अगर आ, ये वीडियो अगर आपको पसंद आती है then मैं कोशिश करूंगा कि और जो मेरे को इंपॉर्टेंट लगते हैं, वैसे कि शायद इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट मेरे को नहीं लगता, क्योंकि इतना भी कर लोगे तो आपके सिक्सटी से सेवेंटी अच्छे मार्क अच्छे स्कोर कर सकते हो। फिर भी economics में आपको कहीं पे दिक्कत है, कोई पॉइंट आपको समझ में नहीं आता है तो वो आप मुझसे क्लियर कर सकते हो। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कर देना, शेयर कर देना, और अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज।